नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं abp ganga और मैं हूं आपके साथ राजीव ढोंडियाल। और शुरुआत करेंगे बुलेटिन की कुछ तस्वीरों के साथ। बाबा केदार के दर पर पहुंच चुके हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। आज कुछ अलग वेशभूषा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नजर आ रहे हैं। जब हेलीकॉप्टर से उतरे उसके बाद की ये तस्वीरें हैं। वाराणसी में कल वोट डाले जाने हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र में, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सीट पर। उससे एक दिन पहले uttarakhand का ये दौरा, और uttarakhand में भी बेहद खास, बेहद महत्वपूर्ण जगह, वो जगह जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सालों पहले रहा करते थे। ये कहा जाता है कि वो साधना किया करते थे, यहाँ पर बहुत वक्त उन्होंने गुजारा। प्रधानमंत्री बनने के बाद भी कई मौकों पर यहाँ आए, कुछ विकास के प्रोजेक्ट्स भी यहाँ पर उन्होंने शुरू करवाए। और आज जब नतीजे आने तेईस तारीख को, उससे पहले उनके संसदीय क्षेत्र पर वोटिंग होनी है और प्रचार खत्म हो चुका है, तो उसके बाद शांति सुकून के लिए, आध्यात्म के लिए बताया जा रहा है कि ये पूरा पूरी तरह से आध्यात्मिक दौरा है पीएम मोदी का। तो वो पहुंच रहे हैं केदारनाथ, बद्रीनाथ भी जाएंगे लेकिन कल। आज केदारनाथ में बताया जा रहा है कि वो वक्त बिताएंगे और ये भी कहा जा रहा है कि हो सकता है कि रात्रि विश्राम भी उनका केदारनाथ धाम में ही हो। आज जब हेलीकॉप्टर से उतरे, आज जॉली ग्रांट एयरपोर्ट पर सबसे पहले पहुंचे देहरादून, जहां मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने स्वागत किया, राज्यपाल बेबी रानी मौर्य मौजूद रहे। उसके बाद सीधे केदारनाथ के लिए रवाना हुए पीएम मोदी हेलीकॉप्टर के जरिए और उसके बाद चौथी बार पहुंच चुके हैं। देश का पहला ऐसा प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बन चुके हैं अब, जो चौथी बार केदारनाथ धाम पहुंचे हैं। इससे पहले इंदिरा गांधी दो बार पहुंची थी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जिनका बेहद गहरा नाता है uttarakhand से, केदारनाथ से, वो पहुंचे हैं चार बार। और वक्त वक्त पर केदारनाथ में कैसे विकास के काम हो, इस संबंध में बात भी किया करते थे। जब uttarakhand में हरीश रावत की सरकार थी और भयंकर आपदा आई थी, उस वक्त भी उन्होंने हाथ आगे बढ़ाए थे मदद के लिए, भले ही मदद ना ली गई हो लेकिन हाथ आगे बढ़ाए। सत्ता में पहुंचे उसके बाद भी यहां पहुंचे, चौथी बार पहुंच रहे हैं। ये चौथी बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का दौरा है और केदारपुरी को नए सिरे से बसाने के लिए एक पूरा का पूरा प्रोजेक्ट यहाँ पर चल रहा है। केदारपुरी का पूरा का पूरा प्रोजेक्ट है जिसमें पूरी प्लानिंग के तहत कि कैसे कहाँ पर पुजारियों के आवास होने हैं, कैसे रिहायशी इलाका होना है, कैसे कहाँ पर क्या कुछ है, एक प्लानिंग के तहत, ताकि अगर आपदा की स्थिति बनती है तो दो हज़ार तेरह में जो हश्र हुआ जून के महीने में, वो अब ना हो या उस तरह की त्रासदी ना हो। हजारों लोगों की जान गई थी। उसके बाद एक संदेश पीएम मोदी की तरफ से दिया गया केदारनाथ पहुंचकर कि ये सुरक्षित जगह है। और उसके बाद आस्था आपदाओं पर हावी नजर आई और लोगों की आस्था उनको केदारनाथ तक खींचती हुई ले आए। वक्त वक्त पर लोग आते रहे। केदारनाथ धाम में सुबह से ही पूजा अर्चना का दौर भी चल रहा था। पीएम मोदी को देखने के लिए भी, बाबा केदार के दर्शनों के लिए तो लोग पहुंचते हैं, लेकिन लोगों को जैसे जानकारी मिली कि पीएम मोदी भी आ रहे हैं तो बड़ी संख्या में श्रद्धालु पहुंच रहे हैं, मस्तक नवा रहे हैं और पीएम मोदी भी आज पहुंच चुके हैं बाबा केदार के दर पर। देखिए ये टोपी पहनी हुई है, ये जो टिपिकल टोपी है, सीधी हम तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। खासतौर पर हिमाचल के, जौनसार के और uttarakhand के इलाकों में ये जो वेशभूषा है ये पहनी जाती है। खासतौर पर टोपी की अगर बात करें तो ये टोपी स्थानीय टोपी और ये पहने हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पर पहुंचे। हम देखते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राज्य के या देश के किसी भी कोने में जाते हैं, किसी भी राज्य में जाते हैं तो वहां का बन जाते हैं, वहां की वेशभूषा को, वहां के परिधानों को अपना लेते हैं। और केदारनाथ पहुंचे हैं तो यहाँ की जो टोपी है, जो बड़ी प्रसिद्ध टोपी है, वो पहने हुए, यहीं का यहीं के जो वस्त्र हैं वो पहने हैं और कमर पर एक पट्टी बांधी हुई है जो यहाँ के स्थानीय लोग बांधते हैं। देखिए हाथ हिलाकर अभिवादन और उसके बाद लोगों का रिएक्शन, वो जोश, वो आप खुद सुन सकते हैं कैसे लोग प्रधानमंत्री का स्वागत करें। लेकिन अकेले चलते हुए हाथ में डंडी है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की और उन पगडंडियों से, जिन पगडंडियों पर कई फीट बर्फ जमी थी, उन पगडंडियों से उस बर्फ को हटा दिया गया। और अब पीएम मोदी देखिए जिस तरफ हाथ हिल रहा है वहां से जोशो खरोश, वो जोश, जो आवाजें हैं वो खुद ब खुद तेज हो जाती हैं। और अब शुरुआत हो रही है रेड कारपेट की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब मंदिर की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। तो मंदिर के जो परिसर है वहां बिल्कुल पहुंचने ही वाले हैं पीएम मोदी। बेहद महत्वपूर्ण बुद्ध पूर्णिमा भी है और आज का दिन बेहद महत्वपूर्ण है। और ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं केदारनाथ से। अब गुफा में ध्यान भी लगाएंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, इसके बाद के कार्यक्रम है, लेकिन सबसे पहले पूजा अर्चना करेंगे। केदारनाथ से तस्वीरें हम आपको लगातार दिखा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का दौरा है, दो दिवसीय uttarakhand का दौरा, जिसमें केदारनाथ और बद्रीनाथ में वक्त बिताएंगे और केदारनाथ पहुंच चुके हैं। इसके बाद गरुड़ चट्टी जाने का भी बताया जा रहा है कि कार्यक्रम है, जो कि करीब दो किलोमीटर दूर है केदारनाथ धाम से। और इस स्थल पर बताया जाता है कि अस्सी के दशक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कि जो है एक डेढ़ महीने के लिए आस्था यहाँ पर ध्यान लगाया था। अब एक बार फिर उसी जगह पर जाकर जरा ध्यान एक बार फिर लगाएंगे। कहीं ना कहीं मन में मनोकामना भी होगी, क्योंकि पहले भी यहाँ आते रहे हैं और यहाँ पर आकर जो मांगे, जो मुरादें उनकी होती हैं वो पूरी होती हैं। मुराद यही कि एक बार फिर सत्ता मिले, सत्ता तक पहुंचे। अब शिव उनकी इस मनोकामना को पूरी करते हैं या नहीं, ये तेईस तारीख को स्पष्ट होगा, लेकिन आशीर्वाद जरूर मांगा जा रहा है। अब आशीर्वाद मिलता है या नहीं ये देखने वाली बात होगी। लेकिन उससे पहले की कुछ तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। एक ये जगह अपने आप में बेहद खूबसूरत जगह है। भौगोलिक परिस्थितियां जितनी विकट हैं उतनी ही खूबसूरत हैं, यानी कि खूबसूरती के साथ साथ ये जगह बेहद खतरनाक भी है। खतरनाक इस लहजे से कि कई फीट बर्फ है, वो तो अधिकारियों ने बड़ी जो है अगर हम देखें तो बहुत अच्छा काम किया है, क्योंकि बर्फ पूरी तरह से हटाई गई है। यहाँ पर ग्लेशियर्स हैं, नदियों के बीच में यह है सरस्वती अलकनंदा की अगर हम बात करें तो ये नदियां यहाँ पर बहती हैं। और उन्हीं नदियों के बीच में बसा एक केदारनाथ, जो कि बारहवां ज्योतिर्लिंग भी माना जाता है। पहले कहा जाता कि नंगे पैर पीएम मोदी यहाँ पर आया करते थे। आज प्रधानमंत्री बनने के बाद दूसरी बार यहाँ पर पहुंच रहे हैं, पहुंच गए हैं और इस वक्त मंदिर परिसर में आप पूजा अर्चना करने के लिए कुछ देर बाद जाएंगे। पीएम मोदी पहले यहाँ पर खूब घुमा करते थे, लेकिन आज प्रधानमंत्री बनने के बाद यहाँ पर आए हैं। कई स्मृतियां एक बार फिर से उनकी ताज़ा होंगी। तो बेहद खास जगह है केदारपुरी। महाभारत काल से इस जगह को जोड़ा जाता है। इसका मान्यताएं यही है कि उस दौर में ये बनाया गया, पांडवों ने पूजा अर्चना की। तो एक बार फिर पीएम मोदी पहुंचे हैं और आध्यात्मिक, पूरी तरह से आध्यात्मिक उनका ये दौरा है। केदारनाथ में एक गुफा बनी हुई है जिसका हम जिक्र करें, जहां पर पहले भी ध्यान लगाया था, वहां एक बार फिर से पीएम मोदी ध्यान लगाएंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी uttarakhand को कई मौकों पर चुन चुके हैं, चाहे वो योग के लिए चुना जाना हो, क्योंकि uttarakhand और योग दोनों का बेहद महत्वपूर्ण जो है, अगर हम कहें तो संगम रहा है, दोनों बहुत जुड़े हुए रहे हैं। और अब ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, ये वही प्रांगण है केदारनाथ का ये प्रांगण, और ये तस्वीरें पीएम मोदी एंटर कर चुके हैं। पीएम मोदी मंदिर परिसर, मंदिर के भीतर दाखिल होते हुए ये तस्वीरें दिखा रहे हैं, जहां पर पुजारी मौजूद हैं और पीएम मोदी पूजा अर्चना करेंगे। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। अब गर्भगृह की ओर पीएम मोदी प्रवेश कर रहे हैं। बाबा केदार के दर पर पीएम मोदी, तस्वीरें सीधे केदारनाथ से आप देख रहे हैं। केदारनाथ पहुंचे पीएम मोदी। चुनाव प्रचार खत्म हो गया है, लेकिन उससे पहले पीएम मोदी का ये दौरा। अब इस दौरे के जरूर सियासी मायने भी निकाले जा रहे हैं। विरोधी दल खासतौर पर इस पर निशाना साध रहे हैं, क्योंकि प्रतिक्रिया भी आई uttarakhand के कांग्रेस के बड़े नेता हरीश रावत, इसके साथ साथ दूसरे बड़े नेताओं ने पीएम मोदी पर तंज कसा है, कटाक्ष किया है कि प्रायश्चित करने के लिए पहुंच रहे हैं। तो एक गर्भगृह की तस्वीरें, क्योंकि भीतर कैमरे नहीं जाते हैं तो बाहर से हम तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। पीएम मोदी छत्र के नीचे बाबा केदार का शिवलिंग है और मूर्तियां यहां पर रखी गई हैं, बेहद खूबसूरत मूर्तियां हैं और पूजा अर्चना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब कर रहे हैं, पहुंच गए हैं भीतर, बाबा केदार के दर्शन कर रहे हैं। तो केदारनाथ धाम की कुछ तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। कुछ तस्वीरें जब तैयारियां चल रही थी, कैसे अधिकारी काम कर रहे थे, कितनी विकट परिस्थितियों में अधिकारियों ने काम किया, और ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं।
यहाँ तो ठीक है, आपको कोई कोई दिक्कत नहीं है ना आपको यहाँ?
तो पूजा अर्चना का दौर चल रहा है, तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। शिव की शरण में हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। पूजा अर्चना चल रही है, वहां पर पूरे विधि विधान के साथ पूजा अर्चना चल रही है, मंत्रोच्चारण हो रहा है और मंत्रोच्चारण की गूंज आप तक abp ganga के माध्यम से हम पहुंचा रहे हैं। पीएम मोदी का दौरा पांच साल में चौथी बार पहुंच रहे हैं, तो ये दर्शाता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कितना अटूट विश्वास है केदारनाथ से, इस जगह से, कि हर बार उनको यहां ये खींच लाती है।
बाहर चलते ही नहीं किसी का, लेन कनेक्शन पे चल रहा है, बाहर चलते हैं, बाहर बाहर चलते हैं। अभी वो भी उन्होंने किया हुआ, सब लेन पे ही लगा रखा है।
तो भगवान केदार के दर पर हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तस्वीरें हम आपको वहां से लगातार दिखा रहे हैं। तो बाबा केदार के इस बार दर्शन कर रहे हैं, पूजा अर्चना कर रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और कुछ देर तक ये पूजा अर्चना उनकी चलेगी। और आज का जो मौका है बेहद खास भी है और इस खास मौके पर पीएम मोदी पूजा अर्चना करने के लिए पहुंचे हैं। तो दो दिवसीय दौरा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का uttarakhand का, जिसमें पहला दिन तो केदारनाथ में पहुंचे हैं, वहीं पर वक्त बिता रहे हैं। तो बाबा केदार के दर पर हैं और बाबा केदार में इस अगर हम केदारपुरी की बात करें तो पुनर्निर्माण के कार्य चल रहे हैं लगातार। ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ड्रीम प्रोजेक्ट भी है, उनका भी जायजा लेंगे, लेकिन उससे पहले ये पूजा अर्चना चल रही है और
वहीं जाके देंगे, अगर देंगे तो सभी जगह।
यात्रा को लेकर खासी व्यवस्थाएं, खासी तैयारियां लंबे समय से की जा रही थी। अब पीएम मोदी पहुंच चुके हैं।
तो खुद में पौराणिक इतिहास को समेटे हुए केदारनाथ धाम, इस केदारनाथ धाम में पहुंच रहे हैं पीएम मोदी। विधिवत पूरे विधि विधान के साथ पूजा अर्चना इस वक्त कर रहे हैं और इत्मीनान से पूरे मग्न होकर, लीन होकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूजा अर्चना कर रहे हैं। और एक तस्वीर ये बाहर की है कि बाहर खासी व्यवस्थाएं हैं। जिस वक्त मोदी पीएम मोदी मौजूद हैं प्रांगण में, उस वक्त प्रांगण में किसी को आने की इजाजत नहीं है, क्योंकि ये सुरक्षा की दृष्टि से बेहद महत्वपूर्ण है और तो बेहद पुराना है केदारनाथ का इतिहास और हिंदू धर्म में बेहद महत्वपूर्ण ये जगह है। चारों धामों में एक धाम की इसको जगह मिली है, बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है और बेहद खूबसूरत जगह पर जहां भगवान शिव का एक विशाल मंदिर है और कटवा पत्थरों का एक विशाल शिलाखंडों से जोड़कर बनाया गया है और इसी मंदिर में पूजा अर्चना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर रहे हैं। कहा जाता है कि एक नास्तिक भी यहाँ आकर आस्तिक बन जाता है और जो आस्तिक होता है वो परम आस्था में लीन हो जाता है जब केदारनाथ पहुंच जाता है। अब भगवान भोलेनाथ बेड़ा पार करेंगे या नहीं, ये तेईस तारीख को नतीजे बता देंगे, क्योंकि जनता ने तो छह चरणों के मत ई वी एम में कैद कर दिए हैं। सातवें चरण के लिए कल वोट डाले जाने हैं, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संसदीय क्षेत्र भी शामिल है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जहां केदारनाथ में हैं, तो वहीं बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह सोमनाथ में पूजा अर्चना करने का उनका कार्यक्रम है। तो अब ये वो वक्त है जब प्रचार खत्म हो चुका है तो भगवान के दर पर पहुंच रहे हैं। हालांकि एक और पहलू से देखा जाए तो राजनीतिक दलों के लिए ये जो वक्त होता है, इस वक्त में वो वोटर्स का मिजाज और विमर्श करते हैं कि क्या किस मिजाज से वोट डाले गए हैं, पैटर्न क्या रहा और सारा गुणा भाग चेक किया जाता है। लेकिन उन तमाम विमर्शों को छोड़ पीएम मोदी केदारनाथ पहुंच गए हैं और केदारनाथ में पूजा अर्चना अभी कर रहे हैं। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। तो केदारनाथ मंदिर का इतिहास भी बेहद पुराना है। आदि गुरु शंकराचार्य ने कहा जाता है कि इसकी स्थापना की, लेकिन यह भी माना जाता है कि पांडव वंश में जन्मेजय ने इसका निर्माण करवाया था और पूजा अर्चना वो क्या करते थे।
केदारनाथ को पंच केदार भी कहा जाता है। कहा जाता है कि शिव की भुजाएं तुंगनाथ में, मुख रुद्रनाथ में, नाभि मदमहेश्वर में और जटा कल्पेश्वर में प्रकट हुए और इसीलिए चार स्थानों समेत केदारनाथ को पंच केदार कहा जाता है। और हिमालय हिमालय में मंदिर स्थित है और भगवान भोले कहा जाता था कि कैलाश पर्वत में रह रहा करते थे, उनका वास यहाँ था। तो इस जगह की महत्वता अपने आप में बढ़ जाती है। तो पूजा अर्चना चल रही है एक तरफ, दूसरी तरफ श्रद्धालु बड़ी संख्या में पहुंचे हैं बाबा केदार के दर्शनों के लिए और पीएम मोदी को भी देखने के लिए। हालांकि ये आध्यात्मिक दौरा है, ऐसे में पीएम मौजूद लोगों को संबोधित करते हैं या नहीं यह भी स्पष्ट नहीं है।
और अब माथा टेक रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तस्वीरें सीधे केदारनाथ से हम आपको दिखा रहे थे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंदिर में पूजा अर्चना उन्होंने की है, विधि विधान के साथ पूजा वहां पर की है और माथा टेकते हुए नजर आए पीएम मोदी। और बाहर से केदारनाथ का यह अद्भुत दृश्य हम आपको साथ साथ दिखा रहे हैं। तो प्राकृतिक खूबसूरती को अपने में समेटे हुए और उसी स्थान पर केदारनाथ का होना इस जगह पर चार चांद लगाता है। तो नई केदारपुरी का निर्माण हो रहा है। नई केदारपुरी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विजन के अनुसार बन रही है, उनकी का योजना के हिसाब से बन रही है। उसी को देखने के लिए भी पीएम मोदी पहुंचे, उसको देखेंगे भी, लेकिन इस वक्त पूजा अर्चना कर रहे हैं। मंदिर में मौजूद हैं, शिव की शरण में मौजूद हैं पीएम मोदी। तो बाबा के दर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मौजूद हैं, पूजा अर्चना कर रहे हैं, लीन है। तो केदारनाथ धाम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बाबा केदार के दर्शन कर रहे हैं, काफी देर से पूजा अर्चना कर रहे हैं। और पूजा अर्चना करने के बाद पीएम मोदी बाहर निकल आए और जैसे ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बाहर निकले और अब इस वक्त परिक्रमा पूरी कर रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तस्वीरें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को देखते ही लोगों में भी जोश भर गया है। और देखिए मंदिर प्रांगण में ही, मंदिर परिसर में ही बर्फ की ऊंची ऊंची कुछ जो है अगर हम रखे देखें तो बर्फ जमा हो रखी है। इसे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी बर्फ यहाँ पर पड़ी होगी और इतनी बर्फ पड़ने के बाद भी ये इस मंदिर को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है। तस्वीरें हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब भी पहुंचते हैं, चौथी बार आज पहुंचे हैं। इससे पहले जब भी पहुंचे दो हज़ार सत्रह में जब कपाट खुले थे तो उस वक्त प्रथम भक्त के तौर पर उन्होंने पूजा अर्चना की थी, तभी परिक्रमा की थी और आज भी परिक्रमा कर रहे हैं।
चूंकि बेहद ठंड है, ऐसे में नंगे पैर यहाँ परिक्रमा करना बेहद मुश्किल है, इसलिए कारपेट, रेड कारपेट है। पीएम मोदी परिक्रमा कर रहे हैं, शिव की शरण में है और व्यवस्थाएं। तो अभी एक शॉल भी उन्होंने ओढ़ लिया है और कुछ वागंभरी ये शॉल, और ये साथ साथ कुछ तस्वीरें वो दिख रहे हैं जो पुनर्निर्माण के काम चल रहे हैं, जो पीएम मोदी के सपनों की केदारपुरी बन रही है उसकी तस्वीरें दिख रही हैं। तो तस्वीरें पीएम मोदी की इस दौरे में कोई दिक्कतें ना हो, व्यवस्थाओं को देख रहे अधिकारी भी मौजूद हैं, लगातार हर ओर उनकी निगाहें हैं। हालांकि केदारपुरी को बेहद सुरक्षित माना जाता है, तीनों तरफ से ऊंचे ऊंचे पर्वत हैं, हिमशिखर है, हिमालय की गोद में केदारपुरी है, लेकिन फिर भी कोई चूक पुलिसकर्मी नहीं करना चाहते हैं, अधिकारी नहीं करना चाहते, एस पी जी की टीम वहां पर है वो नहीं करना चाहती है, इसीलिए पहले से ही वो डेरा डाले हुए आला अधिकारी यहाँ पर पुलिस के मौजूद हैं। परिक्रमा पीएम मोदी की चल रही है। परिक्रमा खत्म होने के बाद संभवतः यहाँ जो पुनर्निर्माण के काम चल रहे हैं, जो ड्रीम प्रोजेक्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भले ही बीच बीच में केदारपुरी ना पहुंच पा रहे हों, लेकिन वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए लगातार देख रहे थे कि क्या काम हो रहा है। आप अंदाजा लगाइए कि जब शीतकाल में केदारपुरी बंद थी, उस मौके पर भी जो पीएम मोदी का ड्रीम प्रोजेक्ट था वो चल रहा था, उस भारी बर्फबारी में भी यहाँ काम चल रहा था। जो नीम्स के कर्मचारी हैं वो लगातार काम कर रहे थे और परिक्रमा के साथ साथ पीएम मोदी, देखिए बैरिकेटिंग वहां लगी है, हर हर महादेव के साथ साथ हर हर मोदी भी गूंज रहा है और बैरिकेटिंग वहां की गई है ताकि प्रांगण तक लोग ना आ पाए। भीड़ बड़ी है, बड़ी संख्या में लोग हैं और थोड़ा सिक्योरिटी को हटाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां कह रहे हैं कि थोड़ा सा सिक्योरिटी को हटाइए, थोड़ा सा कम कीजिए, क्योंकि ये मौका है जब लोग भी उनसे मिलना चाहते हैं, रूबरू होना चाहते हैं। और देखिए मोदी मोदी के नारे गूंज रहे हैं अभी भी लोगों की जुबान पर, हर हर महादेव के साथ साथ हर हर मोदी के नारे भी हैं। देखिए प्रांगण की कुछ तस्वीरें हैं जब ये मोदी परिक्रमा कर रहे थे।
तो देखिए, चूंकि प्रांगण में इतनी बर्फ थी कि उसको हटाना बेहद मुश्किल था, ऐसे में एक जगह ढेर लगाया गया है। ये बर्फ का ढेर किनारों पर लगाया गया है ताकि पीएम मोदी को भी दिक्कतें ना हो, जो श्रद्धालु पहुंचे उन्हें भी दिक्कत ना हो। तो ये उस वक्त की तस्वीरें, एक तस्वीरें जब परिक्रमा पीएम मोदी ने की, एक दो पहली तस्वीर जब पीएम मोदी हेलीकॉप्टर से मंदिर प्रांगण तक पहुंच रहे थे और प्रांगण में मंदिर के भीतर दाखिल हुए, पूजा अर्चना की। तीसरी तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं। तो परिक्रमा मंदिर में पहुंचने की तस्वीरें, पूजा अर्चना की तस्वीरें आपके समक्ष हैं। पीएम मोदी का ये दौरा है, दो दिवसीय दौरा है। आज बद्रीनाथ बद्रीनाथ तो नहीं जाएंगे, बद्रीनाथ जाने का कार्यक्रम कल का है। बताया जा रहा है कि रात्रि विश्राम भी केदारनाथ में ही है, तो यानी कि पूरा दिन आज केदारनाथ में ही पीएम मोदी रहेंगे, पूजा अर्चना करेंगे। तो वाराणसी से चुनाव लड़ रहे हैं पीएम मोदी, जहां से दो हज़ार चौदह में भी लड़े थे। केदारनाथ और वाराणसी का नाता इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि वहां बाबा महाकाल विराजते हैं तो यहाँ बाबा केदार विराजते हैं। दोनों ही भगवान शिव के रूप हैं, भगवान शिव के अलग अलग नाम हैं। तो यहाँ से संदेश सीधा वाराणसी तक जरूर पहुंचेगा। तो राजनीतिक दृष्टि से भी इसको महत्वपूर्ण माना जा रहा है क्योंकि चुनाव प्रचार खत्म हो गया है, तो पीएम मोदी के इस दौरे से कहीं ना कहीं उनको फायदा जरूर मिलेगा इसका। तो इसके बाद बताया जा रहा है गरुड़ चट्टी भी जाएंगे और ध्यान लगाएंगे कुछ देर, जहां कई दशकों पहले ध्यान लगाया था उन्होंने, ध्यान लगाया करते थे। और पीएम मोदी के उस वक्त के मित्र श्रीनिवास पोस्ती, उन्होंने भी ये जानकारी दी कि उन्हें भी ये इल्म नहीं था कि जिस व्यक्ति के साथ साथ वो चाय नाश्ता करते हैं आज वो प्रधानमंत्री बनेगा। abp ganga के साथ भी उन्होंने बातचीत में ये पल साझा किए जो उन्होंने बिताए पीएम मोदी के साथ। तो आज तस्वीरें हम आपको सीधे दिखा रहे हैं केदारधाम की, ये अद्भुत तस्वीरें और बेहद विहंगम विहंगम दृश्य उस प्राकृतिक खूबसूरती के जो ये जगह अपने आप में समेटे हुए है। और लोग विदेशों में जाते हैं, स्विट्जरलैंड जाते हैं, दूसरे देशों में जाते हैं, फ्रांस जाते हैं, लेकिन खूबसूरती तो यहाँ है, कभी यहाँ तो आइए। और देखिए लोगों से, लोगों के पास में ही मौजूद हैं, हालांकि कुछ बात कर रहे हैं, अब अधिकारियों से बात करें या लोगों से बात करें ये स्पष्ट नहीं हो पा रहे। यहाँ से तस्वीरों में अधिकारियों से शायद बात कर रहे हैं, देख रहे हैं, पूछ रहे हैं कि क्या स्थिति है यहाँ की, मेरे ड्रीम प्रोजेक्ट का क्या हुआ है।
तो ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं उस वक्त की जब पूजा अर्चना उन्होंने की और खास पल जब मंदिर के भीतर गर्भगृह में पूजा अर्चना उन्होंने की थी, उस वक्त की तस्वीरें। और ये उस वक्त की तस्वीरें जब हेलीकॉप्टर से उतरकर उन पगडंडियों से, जो पगडंडियां सीधे भगवान केदार से मिलाती हैं, उन पगडंडियों पर चले और सारी मनोकामनाएं यही पगडंडियां पूरी करवाती हैं। अब ये पगडंडियां सत्ता तक पहुंचाती हैं या नहीं, ये तेईस तारीख को स्पष्ट होगा। लेकिन राह कठिन जरूर है, लेकिन मुश्किल नहीं, ये सभी जानते हैं। तो आशीर्वाद लेने के लिए पहुंचे हैं। तो दो हज़ार चौदह के बाद से अगर हम देखें तो मंदिरों मंदिरों पहुंच रहे हैं सभी नेता, और इसमें से बीजेपी नहीं कांग्रेस भी शामिल है। बाबा अमरनाथ के दर्शन करने के लिए खुद राहुल गांधी गए, कुछ तस्वीरें उन्होंने वहां से साझा की थी। तो हमारे देश में ये विडंबना ही है कि आज भी धर्मों के नाम पर, जातियों के नाम पर वोट दिए जाते हैं, जबकि एक संघीय ढांचा है। लोग अगर जागरूक होते या राजनेता अगर इतनी इच्छा रखते तो शायद ये स्थिति ना होती, स्थिति बदली होती और मिजाज वोट देने के कुछ और होता और विकास के नाम पर वोट दिए जाते। लेकिन आज भी धर्मों के नाम पर ही होता है। जिस समुदाय का वर्चस्व जितना ज्यादा, जिसके जिस इलाके में पैठ जितनी ज्यादा, बातें भी उसी की मानी जाती हैं और समीकरण भी उसी के अनु, अनुरूप बदलते हैं। तो बाबा केदार के दर पर हैं आज पीएम मोदी, शाम तक यहीं रहेंगे और रात्रि विश्राम भी यही करने का कार्यक्रम। मनोकामना यही होगी कि भोलेनाथ बेड़ा पार भी कर दें। आज यहीं की वेशभूषा में पहुंचे हैं पीएम मोदी और टोपी लगाए हुए हैं। ये खास टोपी हालांकि हिमाचल में बेहद प्रसिद्ध है, लेकिन इसको uttarakhand के भी हिस्सों में पहना जाता है। और पूजन किया है पीएम मोदी ने।
यहाँ तो ठीक है, कोई कोई दिक्कत नहीं ना आपको यहाँ?
दो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, एक तो जब प्रवेश उन्होंने किया, प्रवेश करते हुए तस्वीरें, और दूसरा जब भगवान केदार की भक्ति में लीन थे पीएम मोदी और अपनी मनोकामनाएं जरूर रख रहे होंगे कि जो दावे उन्होंने किए हैं उन दावों को, जीत के दावों को भोले पूर्ण कराएं। तो कहा जाता है कि उन्नीस सौ अस्सी के दशक में, जो कि बताया जा रहा है कि ऐसा कहा जाता है कि उन्नीस सौ पिचासी और छियासी की रही बात रही होगी जब पीएम मोदी यहाँ पर ध्यान लगाते थे, यहाँ पर रुका करते थे, यहाँ पर चाय पिया करते थे और वो अब प्रधानमंत्री हैं देश के। परिक्रमा करते हुए तस्वीरें और प्रवेश करते हुए तस्वीरें, हम आपको साथ साथ वो सारी तस्वीरें आपको भी दिखा रहे हैं जो अब तक केदारनाथ में पीएम मोदी के पहुंचने के बाद हुआ है। तो जब पहुंच रहे थे या परिक्रमा कर रहे थे, मंदिर में दाखिल हो रहे थे, पूजा अर्चना कर रहे थे, सारी तस्वीरें हम आपको एक एक करके दिखा रहे हैं। पीएम मोदी जब भी केदारपुरी पहुंचते हैं और वो अपना वो अनुभव भी साझा करते हैं जो यहाँ से उन्हें प्राप्त हुआ। एक दिव्य शक्ति है इस जगह में जो खुद ब खुद व्यक्ति को मजबूर कर देता है कि वो भगवान की आस्था में डूब जाए। तो भगवान केदार का ये मंदिर अडिग है, तमाम आपदाओं को, आपदाओं का दंश झेलने के बाद भी अडिग है, मजबूत है, जिसमें हजारों लोगों की जिंदगियां चलेगी। लेकिन वही केदार धाम की अगल बगल जो इमारतें थी वो धराशायी हो गई, ताश के पत्तों की तरह ढह गई, बह गई, लेकिन इस इमारत को, इस मंदिर को खरोंच तक नहीं। और अब देखिए तस्वीर दूसरी है, सोमनाथ मंदिर पहुंच रहे हैं अमित शाह। तो दो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे थे, उस तस्वीर पर भी निगाहें रहेंगी, हम वहां पर फिर ले जाएंगे आपको। जब अमित शाह पूजा अर्चना कर रहे हैं सोमनाथ, भगवान सोमनाथ के दर पर अमित शाह हैं। हम जैसा कि जिक्र कर रहे हैं कि चुनाव प्रचार खूब हो जो है शोर शराबे के बीच खत्म हुआ, खूब हो हल्ला हुआ, काफी भटके हैं राजनेता अलग अलग राज्यों में, एक एक दिन में कई कई सभाएं की हैं। अब वक्त आ गया है थोड़ा सा आध्यात्म की ओर रुख करने का। अब इस आध्यात्म के जरिए कहीं ना कहीं मनोकामनाओं को पूरी करने की चाह भी होगी, वो ख्वाहिश होगी जिस ख्वाहिश को पूरा करवाना चाहते हो भगवान के जरिए। तो पीएम मोदी जहां मंदिर में, केदारनाथ में, तो अमित शाह सोमनाथ मंदिर में, जिसकी अपनी अलग मान्यताएं हैं। सोमनाथ मंदिर, उसकी भी विशेष मान्यताएं हैं। गुजरात का सोमनाथ का मंदिर बेहद प्रसिद्ध है, विश्व में प्रसिद्ध है और उसी मंदिर में अमित शाह भी पहुंचे और पीएम मोदी केदारनाथ में है इस वक्त, वहां स्थितियों को देख रहे हैं, अधिकारियों से बातचीत कर रहे थे क्योंकि पुनर्निर्माण के कार्य चल रहे हैं, उन पुनर्निर्माण के कार्यों की स्थिति का जायजा ले रहे हैं। हालांकि वक्त वक्त पर वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जायजा लेते रहे हैं। तो ये तस्वीरें सामने आई, ये सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं जब अधिकारियों के बीच में हैं, अधिकारी उनको यहाँ के मुश्किल पगडंडियों से ले जा रहे हैं। देखिए, जैसे कि हम पहले भी जिक्र कर रहे थे कि जहां जहां पीने की पीएम के जाने की संभावनाएं हैं पीएम वहां जाएंगे, लेकिन यहाँ तो शायद संभावनाएं नहीं रही होंगी क्योंकि यहाँ मार्ग नहीं बनाया गया है। तो इस जगह पर जा रहे हैं और देख रहे हैं केदारनाथ धाम में मोदी हैं और तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। देखिए, पगडंडियां नहीं बनी, ऐसे में ए, आ, शायद प्रशासन को भी इस बात की जो है जानकारी नहीं रही होगी या आभास नहीं रहा होगा कि पीएम मोदी यहाँ पहुंचेंगे। तो पीएम मोदी भी जानकारी ले रहे हैं, जानकारी पूछ रहे हैं उनसे क्या स्थितियां हैं, आ, काम चूंकि चल रहे हैं, पुनर्निर्माण के कार्य केदारनाथ धाम में चल रहे हैं और अधिकारी उनके बीच में हैं, अधिकारियों से सारी चीजों की जानकारी ले रहे हैं कि क्या मेरे ड्रीम प्रोजेक्ट सही से बन रहा है। देखिए, इस जगह के देखें तो ये चारों तरफ से उठा हुआ, यानी कि ये भाग जो है यहाँ पर कुछ बन रहा, कुछ निर्माण होना होगा और पीएम मोदी मैप के हिसाब से देख रहे हैं क्या क्या चीजें हैं यहाँ पर, क्या बनना है, किस तरीके से बन रहा है, अधिकारी जानकारी दे रहे हैं और और अधिकारी बता रहे हैं कि यहाँ पर क्या क्या बनना है, किस तरीके से बनना है। इस जगह को हम देखें तो काटा हुआ हिस्सा है, जैसे कि किसी मकान को जब तैयार किया जाता है, बनाया जाता है, तो उससे पहले जो बीज तैयार किया जाता है ये वही नजर आ रहा है। कुछ खुदाई यहाँ पर हुए हैं और इससे इधर बाहर की तरफ देखें तो एक दीवार बनाए गए हैं। जब ये दीवार बनाई जा रही थी तब भी हमने तस्वीरें जो है ये दीवार बनाई जा रही थी ताकि जो पानी का फ्लो बहुत तेज होता है तो कुछ हद तक उस पर काबू पाया जा सके। और पहले ये दीवार नहीं थी, दीवार होती तो शायद नुकसान थोड़ा सा कम होता, लेकिन अब दीवार बनाई गई है। अधिकारी लगातार काम कर रहे थे और पीएम मोदी कुछ निर्देश देते हुए दिख रहे हैं।
उसके लेवल
तो अधिकारी जानकारी दे रहे हैं कि इस यहाँ पर जो जो भी चीज़ बनेगी उसका लेवल क्या होगा और पीएम मोदी एक ही चीज़ों को बारीकी से जान रहे हैं। हाथ में पूरा मैप लिया हुआ है और अधिकारी बाकायदा बता रहे हैं।
यस, यहाँ से ऐसे ऐसे ऐसे, मतलब इस तरीके से सर, ये फिर ये फिर ये और नीचे।
ये कितना समय लगता है कैमरे को जाने?
सर इस बार जो है ये काम हमारा दिसंबर तक हुआ है। जब आप आए थे सर तो हमने नौ तारीख से स्टार्ट करा था समाधि का काम, तो ये हमारा डेढ़ महीने लगा सर ये काम, पिछले वर्ष में थोड़ा हो गया। तो अब अगर हम शुरू करते हैं सर।
पुनर्निर्माण कार्यों का जायजा ले रहे हैं पीएम मोदी और अधिकारियों से पूछ रहे हैं कि कब तक निर्माण कार्य पूरा हो जाएगा, कब शुरू हुआ था, इस बीच में क्या अड़चने आई, क्या क्या चल रहा था, वो सारी चीज़ें जान रहे हैं। अधिकारी बाकायदा बता रहे हैं कि कैसे दिसंबर में भी काम चल रहा था, कब तक पूरा हो जाएगा, तो सारी चीज़ें जान रहे हैं। देखिए पेज दर पेज चीज़ें निकल रहे हैं और पेज दर पेज अधिकारियों से पूछ रहे हैं कि क्या काम किया है आपने यहाँ पर अब तक और कब तक निर्माण कार्य पूरा होगा। पुनर्निर्माण कार्यों की बात करें तो पुनर्निर्माण कार्यों को लगातार आगे बढ़ाया जा रहा है। एक बार फिर से दो हज़ार तेरह का मैं रुख करना चाहूँगा, जब आपदा यहाँ पर आई जून के वक्त में। उस वक्त राजनीतिक परिस्थितियां अलग थी क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी उस वक्त गुजरात के मुख्यमंत्री हुआ करते थे और उस वक्त राज्य में हरीश रावत की सरकार थी। उस वक्त राज्य में कांग्रेस की सरकार हुआ करती थी और मुख्यमंत्री ने, तत्कालीन मुख्यमंत्री ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के उस प्रस्ताव को ठुकरा दिया जिसमें उन्होंने ये कहा था कि वो यहाँ पर काम करवाना चाहते हैं। हालांकि उसके बाद इनकार कर दिया गया क्योंकि सरकारें अलग अलग, विचारधाराएं अलग अलग, और पीएम मोदी ने फिर कुछ राहत सामग्री यहाँ पर भिजवाई थी, ट्रकों के जरिए इस राहत सामग्री यहाँ पर आई थी और उसके बाद प्रधानमंत्री बने तो फिर उन्होंने खुद ही अपना लक्ष्य निर्धारित किया कि केदारनाथ को लेकर क्या होना चाहिए, किस तरीके से यहाँ पर व्यवस्थाएं होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ रहे हैं। अब यहाँ रहे हैं तो यहाँ जो पुजारी रहते हैं, यहाँ जो श्रद्धालु आते हैं, उनकी परिस्थितियाँ क्या होती हैं, चीज़ों को समझते हैं, इसलिए उसी हिसाब से यहाँ पर विकास के कार्य करवाए जा रहे हैं। हमारे संवाददाता विनोद भी ज़्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। विनोद, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का केदारनाथ का दौरा, आ, क्या कुछ इस वक्त वहां पर चल रहा है? और एक बार फिर मैं आपसे जरा एक बार जानना चाहूंगा कि दर्शन भी कर लिए, परिक्रमा भी कर लिए, अब आगे क्या करेंगे पीएम मोदी?
जी देखिए, जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कार्यक्रम था, तय था, वो उसी के हिसाब से पहुंचे। हालांकि जो केदार घाटी है उसमें सुबह से ही हल्की से मध्यम बारिश हो रही थी, लेकिन साफ तौर पर अब मौसम साफ है। कहा जा सकता है कि जिस तरह से जो आगमन था वो पूरी तरीके से चल रहा है। और अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जैसे केदार धाम पहुंचे थे, उन्होंने दर्शन भी कर लिए हैं और अब लगभग जो छह सौ करोड़ रुपए की लागत से जो केदारनाथ पुनर्निर्माण कार्य थे वो उनकी अब समीक्षा करेंगे, संबंधित अधिकारियों से समीक्षा करेंगे। उनके साथ लगभग आधे घंटे तक वो आ, सिर्फ पूर्ण पुनर्निर्माण कार्यों के विषय में बात करेंगे। और खासतौर से जिस तरह से हमने देखा है पिछले पांच सालों से वो केदारनाथ के जो पुनर्निर्माण कार्य है उनकी समय समय पर वो आ, अपने ऑफिस से बैठकर मॉनिटरिंग भी करते आए हैं। और जो संबंधित अधिकारी हैं यानी uttarakhand के मुख्य सचिव उत्पल कुमार है, वो भी इस पूरी तरीके से इसमें जिम्मेदार अधिकारी हैं और उनसे भी वो समय समय पर पुनर्निर्माण कार्यों के माध्यम से चर्चा करते गए हैं। और अब से जैसे मैं आपको बताऊं, लगभग दस मिनट हो गए हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मोदी ने जो दर्शन किए हैं, बाबा केदार धाम के दिव्य दर्शन किए हैं। उसके बाद में अब जो पुनर्निर्माण कार्य हैं, लगभग छह सौ करोड़ की लागत से जो कार्य चल रहे हैं, उनकी वो मुख्य सचिव उत्पल कुमार एवं संबंधित अधिकारियों के साथ में बैठक करेंगे और बैठक में जायजा लेंगे कि आखिरकार कितने कार्य ऐसे हैं जो रुके हुए हैं और कितने हो गए हैं।
जी जी
उसके बाद में जी जी
विनोद, मैं आपसे ये भी समझना चाहूंगा, चूंकि ये महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है और इस प्रोजेक्ट की जैसे कि प्रधानमंत्री खुद मॉनिटरिंग करते हैं, तो वैसे में अंदाजा लगाया जा सकता है कि कितना बड़ा प्रोजेक्ट है ये उनके लिए, क्योंकि यहाँ पर वक्त गुजारा है। लेकिन मैं आपसे जानना चाहूंगा, चूंकि आप वहाँ की हर एक चीज को जानते हैं, मैं आपसे जानना चाहूंगा कि क्या काम वहां पर हो रहे हैं इस प्रोजेक्ट के तहत, किस किस तरीके से विकास के कार्य पूरी केदारपुरी को बसाया जा रहा है।
जी निश्चित तौर पर देखिए, जिस तरीके से दो हज़ार तेरह की आपदा इतनी बड़ी त्रासदी uttarakhand में आई थी और उसमें पूरी तरह से इस त्रासदी में जो केदार घाटी थी वो तहस नहस हो गई थी, तबाह हो गई थी। जितने भी वहाँ के आवासीय भवन थे, आवासीय लोग थे, जितने भी जो रहने वाले लोग थे, वो लगभग इतनी बड़ी त्रासदी शायद uttarakhand में पहले कभी नहीं आई है, आई थी। और उस तरह से उसको देखते हुए बसाने का कार्य बहुत लगातार तेजी से ही चल गया था। पिछले पांच सालों से केदार घाटी को संवारने का काम चल रहा था। और जिस तरह से आपको बताया कि एक इतनी बड़ी त्रासदी आई कि पहाड़ों से मलबा आया और जितने वहां रहने वाले लोग थे, जो श्रद्धालु पहुंचे थे, वो तबाह, उनकी मौत हो गई थी। तो हम क्या ये कह सकते हैं कि देश की सबसे बड़ी त्रासदी अगर है तो वो uttarakhand त्रासदी है दो हज़ार तेरह में। और उसको संवारने के लिए लगभग पांच सालों से कार्य किया जा रहा था। खुद उसकी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मॉनिटरिंग कर रहे थे। और जिस तरह से वहाँ जितने भी आवासीय भवन थे, आवासीय होटल थे, सारे ही वो तबाह हो गए थे। तो उनको बसाने का, उनको फिर से संयोजित तरीके से बसाने का कार्य प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के माध्यम से किया जा रहा था। समय समय पर उनकी खुद मॉनिटरिंग भी प्रधानमंत्री कर रहे थे। लेकिन हम ये कह सकते हैं कि जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहले भी गुफा में रहकर उन्होंने तपस्या की है, वहां से लगाव है, और आज भी वो पहुंचे हैं और ये कहा जा सकता है कि दो साल में आज उनका चौथा दौरा है, चौथी बार वो आज पहुंचे हैं। तो एक लगाव है और लगाव के साथ साथ में जिस तरह से एक दिव्य दर्शन करने वो यहाँ पहुंचे हैं और एक केदारनाथ जो धाम है वो एक विश्व विख्यात है, पूरे विश्व में उसकी एक अलग मान्यता है। तो उसको देखते हुए भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ चौथी बार पहुंचे हैं और जितने भी पुनर्निर्माण कार्य हैं उनको लगभग ये छह सौ करोड़ की लागत से जितने भी कार्य हैं वो अभी चरम सीमा पर है और अंतिम चरम ये कहा जा सकता है कि पूरे वो कार्य संपन्न हो गए हैं। हल्के फुल्के कुछ कार्य ऐसे हैं जो फिलहाल उसमें सरकार किसी की भी बने, किसी की आए या जाए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन जिस तरह से छह सौ करोड़ रुपए की लागत से जो निर्माण कार्य चल रहे थे, पुनर्निर्माण कार्य हैं, वो अंतिम पायदान पर है। और बन, जिस तरह से केदार घाटी में जो बिगड़े हुए जो कार्य थे, बिगड़े हुए जैसे रास्ते थे जो उनको भी सुचारू कर दिया गया है। और आप देख सकते हैं कि विजुअल्स के माध्यम से आप देख पा रहे हो कि कितनी व्यवस्थाएं और दो हज़ार तेरह की जो व्यवस्थाएं थी उनमें कितना सुधार है।
जी
और वजह सिर्फ यही है कि जो संवारने का कार्य।
बिल्कुल बिल्कुल विनोद, आप भी नजर बनाए रखें और हम आपसे पल भर की अपडेट लेते रहेंगे। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब आगे बढ़ते हुए उनके साथ मुख्य सचिव भी मौजूद हैं जो पल पल की जानकारियां दे रहे हैं। तो दो हज़ार तेरह में जब आपदा आई थी, तत्कालीन मुख्यमंत्री विजय बहुगुणा, उसके बाद उन पर आरोप भी लगे, यहाँ पर आपदा घोटाला भी सामने आया और उसके बाद से नए सिरे से काम शुरू हुआ केदारपुरी को बसाने का, उसको आगे बढ़ाने का। और उसी पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उसका स्टेटस ले रहे हैं कि क्या स्थिति वहां पर है।